vaishakh mas mahatmya अध्याय 17। जय श्री राधा कृष्णा। वैशाख मास का स्नान रोगी को निरोगी कर देता है, बलहीन को बल देता है, धनहीन को धन देता है और पापी को पुण्य देता है। इसलिए अभी भी समय है, वैशाख मास में कुछ न कुछ कार्य अवश्य करें और ज़्यादा से ज़्यादा पुण्य अर्जित करें। अब श्री गणेश जी महाराज और अपने गुरुदेव को याद करते हुए वैशाख मास का 17वां अध्याय सुनेंगे। संकट हरिये आप सब, गौरी तनय गणेश, करना ऐसी दया प्रभु, खुशियाँ हो बस शेष। बोलो श्री गणेश जी महाराज की जय। सब धरती कागज करूँ, लिखनी सब बन राय, सात समुद्र की मसी करूँ, गुरु गुण लिखा न जाए। बोलो श्री गुरुदेव जी महाराज की जय। वैशाख मास के 15वें अध्याय में हमने यमराज का ब्रह्मा को अपने कार्यपद का छिन जाने का वृतांत सुना। अब इस अध्याय में आगे की कथा सुनेंगे। ब्रह्मा जी कहने लगे कि हे यम, इसमें आश्चर्य की क्या बात है। गुणवानों से ईर्ष्या करना दुख का कारण होता ही है। यह वैशाख मास भगवान को अति प्रिय है। इसके धर्मों को सुनने मात्र से अनेक पाप दूर हो जाते हैं। जो वैशाख धर्म का पालन करता है और उसके गुणों का गान करता है, उस पर भगवान प्रसन्न होते हैं। ब्रह्मा जी कहते हैं कि हे यम, उस राजा पर मेरा कोई प्रभाव नहीं, क्योंकि विष्णु के भक्तों का अशुभ करने की किसकी सामर्थ्य है। उसने भक्तों को जरा, मृत्यु, व्याधि आदि का कुछ भी भय नहीं होता। सेवक को स्वामी ने जिस काम के लिए नियुक्त किया है, जब तक उसमें शक्ति है किए जाए, और जब कार्य करने की शक्ति न रहे तो स्वामी से निवेदन कर दे। उसी समय वह उऋण हो जाता है और उसे कोई दोष स्वामी का कार्य न करने का नहीं लग सकता।
अपना कर्तव्य कार्य करने में प्राणियों को कोई दोष नहीं लगता। हे यम, तुम इस कार्य के करने में असमर्थ हो तो तुम्हारा क्या दोष है? जब ब्रह्मा जी ने ऐसा कहा तो यम अत्यंत दुखी होकर अश्रुपात करने लगा तथा अत्यंत दीन वाणी से बोला कि हे पितामह, आपकी सेवा से मुझको सब कुछ मिल गया, परंतु अब मुझे अपने काम पर जाने की इच्छा तक ना रही। और जब तक इच्छा नहीं है कि जब तक भूमंडल पर यह राजा राज्य करता है, जब तक इस राजा को इस कार्य से मैं चलायमान नहीं कर देता, मुझको विश्राम नहीं प्राप्त हो सकता। आप मेरे इस कार्य को सिद्ध कर दीजिए, तब ही मैं फिर शासन कर सकता हूँ। यम के इस बात को सुनकर ब्रह्मा जी सोच में पड़ गए। थोड़ी देर विचार करके ब्रह्मा जी यम को समझाते हुए बोले कि हे यम, इस वैष्णव धर्म में परायण राजा का निग्रह तू नहीं मानता तो चल विष्णु भगवान के पास चलते हैं। जैसे वह आज्ञा करेंगे वैसा ही किया जाएगा। ऐसा कह ब्रह्मा जी यम को साथ लेकर क्षीर सागर में गए और निर्गुण रूप परमेश्वर अद्वितीय पुरुषोत्तम भगवान की सांख्य योग से स्तुति करने लगे। इस प्रकार की स्तुति पर श्री विष्णु भगवान प्रकट हुए और गंभीर वाणी से कहने लगे कि तुम्हारे आने का क्या कारण है? क्या तुम राक्षसों द्वारा सताए गए हो? यम का मुख मलिन और कंधे झुके हुए दिखाई देते हैं। तब ब्रह्मा जी कहने लगे कि हे प्रभु, राजा कीर्तिमान की आज्ञा अनुसार उनके शासन में सब मनुष्य वैष्णव के धर्मों का पालन करके विष्णु पद को प्राप्त करते चले जा रहे हैं। इस कारण जब सारी यमपुरी खाली हो गई तो यम युद्ध करने के लिए राजा के पास गया और अपना दंड उठाकर राजा को मारने लगा। तो आपके सुदर्शन चक्र ने इसको परास्त कर दिया। अब यह दुखी होकर मेरे पास आया है। हम आपके भक्तों को दंड देने की सामर्थ्य नहीं रखते, इसलिए आपकी शरण में आए हैं। अब हे महाप्रभु, आप राजा को दंड देकर यम की रक्षा कीजिए।
ब्रह्मा जी की वार्ता को सुनकर भगवान हंसकर कहने लगे कि हे ब्रह्मा जी तथा यम, मैं लक्ष्मी जी अपनी देह और प्राण भी त्याग सकता हूँ। श्रीवत्स, कौस्तुभ मणि, वैजयंती माला का त्याग कर सकता हूँ। श्वेतदीप, वैकुंठ, क्षीर सागर, गरुड़ और शेष जी को भी छोड़ सकता हूँ, परंतु अपने भक्तों को नहीं छोड़ सकता। आप ही सोचिए, जिन्होंने मेरे लिए सर्वस्व त्याग दिया और अपनी आत्मा मुझमें ही मिला दी, मैं उनको कैसे त्याग सकता हूँ? फिर भी हे यम, मैं तेरे दुख को दूर करने का उपाय बतलाता हूँ। इस राजा की आयु मैंने दस हजार वर्ष की दी है, जिसमें आठ हजार वर्ष बीत चुके हैं। अब दो हजार वर्ष की आयु और भोग कर वह मेरी सायुज्य मुक्ति को प्राप्त होगा। तब बेन नाम का एक राजा बड़ा दुराचारी होगा और सब वेदों को, धर्मों को नष्ट कर देगा। तब वैशाख धर्म भी लोप हो जाएंगे और वह स्वयं अपने पाप से जल जाएगा। फिर मैं पृथु का अवतार लेकर पुनः धर्म की स्थापना करूंगा और वैशाख धर्म भी मनुष्यों से कराऊंगा। जो मेरा भक्त, जिसने मुझ में ही अपना ध्यान लगा दिया है और सर्वस्व त्याग दिया है, वह कोई हजारों में से एक ही होता है। उसको ही वैशाख धर्म कहना चाहिए। बहुत थोड़े मनुष्य पृथ्वी पर मेरे इस धर्म को जानने वाले हैं। अब हे यम, तू किसी प्रकार से दुखी मत हो, तेरे काम की सिद्धि हो जाएगी। वह राजा तेरा भाग भी देगा। अपने अपने भाग को ग्रहण करने वाला दुखी नहीं होता। जो मनुष्य उद्देश्य से प्रतिदिन स्नान, अर्घ, जल कुंभ, दही, अन्नादिक का दान नहीं करेंगे, उनका वैशाख धर्म निष्फल हो जाएगा। वह राजा अवश्य तुमको भाग देगा, क्योंकि वह मेरा भक्त है। जो कोई प्राणी तुम्हारा भाग देकर वैशाखोक्त धर्म को करे, उसके कार्य में तुम विघ्न न डालना। और जो तुम्हारा भाग दिए बिना ही मेरा है, केवल मेरा ही भजन करता है, उसको मेरी आज्ञा से तुम अवश्य दंड दो।
उस राजा से तुम्हें भाग दिलवाने के लिए मैं अभी सुनंद को भेजता हूँ। वह अवश्य राजा को समझाकर तुम्हें भाग दिलाएगा। इस प्रकार हर तरह से यम को आश्वासन देकर भगवान अंतर्ध्यान हो गए। यम भी प्रसन्नता से अपनी पुरी को चला गया और फिर भगवान की आज्ञा से जैसे सुनंद से राज, जैसे सुनंद ने राजा को समझाया, सभी ने वैशाख मास के धर्मों में यम का भाग दिया। इसलिए वैशाख मास में प्रतिदिन यम के निमित्त स्नान अर्घादिक करना चाहिए, नहीं तो वैशाख के सब कर्म निष्फल हो जाते हैं। वैशाख की पूर्णिमा को सबसे पहले यमराज के निमित्त जल का घड़ा, दही, अन्न आदि का दान करना चाहिए। फिर पितरों और गुरु के निमित्त, तत्पश्चात भगवान के निमित्त शीतल जल, दही, अन्न, तांबुल, दक्षिणा और फल कांसे के पात्र में रखकर भगवान के अर्पण करे। इस प्रकार राजा अपने समस्त आयु को भोगकर अपने पुत्र पौत्रादिक समेत वैकुंठ को चला गया। जब वह राजा वैकुंठ को चला गया तो बेन नाम का बड़ा ही पापी नीच राजा हुआ। उसने सब धर्म तथा वैशाख के धर्मों को भी लोप कर दिया। वैशाख मास महात्म समाप्तम। वैशाख मास का ये पावन महीना बड़ा ही पवित्र है और हमें महान पुण्य फल देने वाला है। इसलिए इस पावन महीने को यूं ही न जाने दें, अधिक से अधिक पुण्य अर्जित करें और सदा ही प्रभु का नाम जाप करते रहें कि श्री राधा वल्लभ श्री हरिवंश, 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 राधा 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 राधा। जय श्री राधा कृष्णा, जय श्री राधा कृष्णा।